नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel information with PK पर। मैं हूं पिंकू कुमार प्रजापति और आप देख रहे हैं इन्फॉर्मेशन विद PK. तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो बहुत ही खुशखबरी वाली आई हुई है, जिसमें हम आप सभी को केवल हाई स्कूल पास वालों के लिए बम्पर भर्ती की इन्फॉर्मेशन लेकर के आए हुए हैं। तो बने रहिएगा अंत तक, वीडियो को स्किप नहीं करना है। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब करें, जिससे इस प्रकार की आने वाली हर एक नोटिफिकेशन आपके पास जल्द से पहुंच सके। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो में आप सभी को हम ऐसी बम्पर भर्ती का रिक्वायरमेंट दिखाने का हम प्रयास कर रहे हैं, जैसा कि आप ऑन स्क्रीन देख सकते हैं। एक ये नोटिफिकेशन आया हुआ है, name of the post, post का नाम है India post GDS. GDS का जो है फुल फॉर्म ग्रामीण डाक सेवक। जो ग्राम पंचायत में जो डाकघर होते हैं उनमें ग्रामीण डाक सेवक डाकिया टाइप का एक होता है जो चिट्ठी लेकर जाता है। ग्रामीण डाक सेवक की वैकेंसी निकली हुई है। इसका रिक्वायरमेंट जो है 2023, अप्लाई ऑनलाइन फॉर 12,828 इसमें पोस्ट दी हुई है। तो बहुत ही काफ़ी अच्छी जो है पोस्ट इसकी दिखाई गई है। पोस्ट डेट इसकी दिखाई गई अपडेट होने की 22 मई 2023, जैसा कि आज 22 मई 2023 है, आज ही इसकी नोटिफिकेशन आई। तो मैंने इस वीडियो के द्वारा आप सभी को प्रोवाइड करने का प्रयास किया। इसका टाइम जो है ग्यारह बाईस से अभी निकली हुई थी कुछ ही मिनट पहले। और शॉर्ट information आप देखेंगे तो लिखा हुआ है India post has issued and Gramin Dak Sevak GDS advertisement for the requirement of May 2023। India post की जो वैकेंसी है इशू हो गई है ग्रामीण डाक सेवक जिसको कहते हैं, और मई 2023 के लिए ये वैकेंसीज निकली हुई है। इसकी नीचे की जो नोटिफिकेशन है उसको मैंने स्क्रीनशॉट नहीं किया, क्योंकि पूरा जो है दिखाने में मुझको कुछ परेशानी होती है, इसलिए मैं पूरी information नहीं दिखा पाता। इसके आगे की information आपको मैं दिखाने का प्रयास कर रहा हूँ। काफ़ी अच्छी information इसमें आप सभी को एलिजिबिलिटी और सैलरी, टोटल पोस्ट, एलिजिबिलिटी और आयु के बारे में प्रयास कर रहे हैं। जैसा कि आप, आप लोग आगे की information देखिए, लिखा हुआ इसमें आप सभी को हम इम्पोर्टेंट डेट के बारे में बताएंगे कि कब से कब तक आपको फॉर्म अप्लाई करना है, कितनी फीस पड़ेगी, किस कैटेगरी वाइज। तो आप देख सकते हैं इम्पोर्टेंट डेट्स दी हुई है। एप्लीकेशन बिगन, जो एप्लीकेशन बिगन की डेट है बाईस पाँच दो हज़ार तेईस, बाईस मई से last date for apply, last date है अप्लाई करने की ग्यारह छः दो हज़ार तेईस। तो बाईस मई से आप ग्यारह जून तक इसका फॉर्म जो है किसी भी जनसेवा केंद्र से या अपने मोबाइल फ़ोन, स्मार्टफोन के द्वारा अप्लाई कर सकते हैं। इसकी फ़ीस जो है आप ग्यारह जून तक भी कटा सकते हैं, पे कर सकते हैं। करेक्शन डेट भी इसमें दी गई है 12 से 14 जून। अगर आपका फॉर्म फिल करने में कोई भी किसी भी प्रकार की एरर यानी कि त्रुटि हो गई है तो आप उसको दोबारा करेक्शन भी कर सकते हैं। 12 से 14 जून तक इसका करेक्शन होगा। इसके आगे इसकी मेरिट लिस्ट यानी कि रिजल्ट जो है उसका जल्द ही नोटिफाइड सून कर दिया जाता है। मेरिट लिस्ट या रिजल्ट जो भी आता है उसका कुछ महीने के बाद में इसका मेरिट लिस्ट आ जाती है। अब बात करते हैं इसकी एप्लीकेशन फ़ीस की। तो एप्लीकेशन फ़ीस जो है फ्रेंड्स जनरल और ओबीसी के लिए सौ रुपये निर्धारित की गई है। देख सकते हैं आप ऑन स्क्रीन, जनरल और ओबीसी के लिए सौ रुपये, S C S T P H वालों के लिए ज़ीरो है यानी कि नील है। तो बहुत ही मौका अच्छा है, एस सी एस टी वालों के लिए एक भी रुपए की फ़ीस नहीं है। जनरल ओबीसी वालों के लिए सौ रुपये की फ़ीस निर्धारित की गई है। तो एस सी एस टी वालों के लिए काफ़ी अच्छा सुनहरा मौका है। ऑल कैटेगरीज फीमेल, फीमेल की जो किसी भी कैटेगरी की लेडीज़ जो हैं उनके लिए भी ज़ीरो फीस रखी गई है। तो बहुत ही अच्छी वैकेंसीज है, आप तुरंत फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। आगे की information देखते हैं। अब इसमें हम बात करते हैं पोस्ट नेम की। तो पोस्ट नेम है ग्रामीण डाक सेवक GDS, जैसा कि मैंने पहले बताया था। अब देखते हैं टोटल पोस्ट कितनी है। टोटल पोस्ट इसमें दिखाई गई हैं बारह हज़ार आठ सौ अट्ठाईस टोटल पोस्ट दिखाई गई हैं। अब देखते हैं इंडिया पोस्ट ग्रामीण डाक सेवक GDS की एलिजिबिलिटी क्या रहने वाली है। एलिजिबिलिटी की तो मेन बात ही होती है सभी कैंडिडेट्स के लिए कि क्या योग्यता मांगी गई है। तो देखते हैं क्या इसमें एलिजिबिलिटी है। इसमें एलिजिबिलिटी है class tenth high school with mathematics and English as a subject. इसमें एलिजिबिलिटी जो मांगी गई है हाई स्कूल पास होना चाहिए, उसके साथ में मैथ और इंग्लिश दो सब्जेक्ट से आपने हाई स्कूल किया हो किसी भी यूपी बोर्ड, किसी भी बोर्ड के द्वारा आपने। और दूसरा इसमें एलिजिबिलिटी है नो द लो, लोकल लैंग्वेज. इसमें क्षेत्रीय भाषा यानी कि लोकल जो भाषाएँ होती हैं अपने क्षेत्र की, उसके बारे में आपको नॉलेज होना चाहिए। आगे की जो है eligibility, more details read the notification. और अगर आप अधिक जानकारी आगे की देखना चाहते हैं तो इसको जो है आप नोटिफिकेशन दिया होता है सरकारी रिजल्ट पर, आगे आप पढ़ सकते हैं। तो इसमें ये थी आपकी एलिजिबिलिटी इंडिया पोस्ट ग्रामीण डाक सेवक की। केवल हाई स्कूल पास होना चाहिए, मैथ और इंग्लिश सब्जेक्ट के साथ क्षेत्रीय भाषा जाननी चाहिए, होनी चाहिए। आप इसके लिए फॉर्म अप्लाई करने के लिए एलिजिबल हैं। अब देखते हैं आगे की information. तो इसमें अब हम बात करेंगे एज लिमिट की। क्या इंडिया पोस्ट GDS के द्वारा एज लिमिट की जो है निर्धारण किया गया है। तो इसमें मिनिमम एज दिखाई गई है आपके लिए eighteen years. Minimum age eighteen years यानी कि अठारह वर्ष कम से कम आयु होनी चाहिए न्यूनतम, और मैक्सिमम एज जो है फोर्टी ईयर, अधिकतम उम्र चालीस वर्ष होनी चाहिए। न्यूनतम अट्ठारह से चालीस वर्ष के बीच में आपकी एज है तो आप इस फॉर्म को अवश्य अप्लाई कर सकते हैं, कोई भी रोकथाम नहीं है, कोई भी बाउंडेशन नहीं है। Age relaxation extra as per India post GDS requirement rules, ये जो है इसका रूल्स है इंडिया पोस्ट GDS का। इसमें भी नीचे दिखा लिखा हुआ है इंडिया पोस्ट GDS नोटिफिकेशन 2023 वैकेंसी डिटेल्स टोटल 12,828 पोस्ट हैं। काफ़ी अच्छा सुनहरा मौका है आप सभी के लिए, तो आप तुरंत अपने फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं अगर आपके पास ये सारी एलिजिबिलिटी एलिजिबिलिटी ज़्यादा है ही नहीं। इसमें आपको हाई स्कूल पास मांगा गया है, किसी भी बोर्ड के द्वारा आपने एग्ज़ाम दिया हो, हाई स्कूल पास हो तथा एज अठारह वर्ष होनी चाहिए और कोई भी दिक्कत नहीं है। अब देखते हैं आगे की information. लिखा हुआ है इंडिया पोस्ट GDS 2023 state wise vacancy detail. सबसे मेन प्रॉब्लम यही है स्टूडेंट्स के लिए कि किस स्टेट में कितनी वैकेंसीज हैं, तो ये जानने की बहुत ही एक्साइटेड सबके मन में रहता है। तो ये भी हम आप सभी को बताते हैं। जैसा कि हमने थंबनेल में भी लिखा था कि उत्तर प्रदेश में सबसे ज़्यादा कितने वैकेंसीज है, सबसे ज़्यादा उत्तर प्रदेश से स्टूडेंट्स पूछते हैं कि उत्तर प्रदेश में कितनी वैकेंसीज निकली हैं। तो इसमें स्टेट वाइज दिए गए हैं, उसकी लोकल लैंग्वेज है, टोटल पोस्ट स्टेट वाइज दिए गए हैं। तो देखते हैं सर्वप्रथम उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश में लोकल लैंग्वेज की बात करें तो हिंदी लैंग्वेज बताई जा रही है। हिंदी लैंग्वेज हालांकि सभी को बोलना आता है, अपने देश की मातृभाषा भी मानी जाती है। और पोस्ट की बात करें तो उत्तर प्रदेश में 160 पोस्ट दी गई हैं। उत्तर प्रदेश में 160 पोस्ट दी गई हैं, काफ़ी अच्छी वैकेंसीज है, आप फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं यूपी वाले स्टूडेंट्स। अब बात करते हैं उत्तराखंड की। उत्तराखंड में में भी लोकल लैंग्वेज हिंदी ही मांगी गई है। इसमें टोटल पोस्ट 40 दिखाए गए हैं। अब बात करते हैं बिहार की। बिहार में भी लोकल लैंग्वेज हिंदी ही है, इसमें टोटल पोस्ट 76 यानी कि छिहत्तर है। तो फ्रेंड्स उत्तर प्रदेश के लिए काफ़ी ठीक पोस्ट भी हैं, 160 पोस्ट हैं। आप फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं अगर आप एलिजिबल हैं। और आगे की जो स्टेट्स हैं उनके भी अगली वीडियो में हम आप सभी को दिखाने का प्रयास करेंगे कि कितनी पोस्ट हैं। तो फ्रेंड्स अगर आपको यह जानकारी अच्छी लगी है तो कृपया कमेंट बॉक्स में ज़रूर यह बताएं कि यह किस प्रकार की इन्फॉर्मेशन आपको लगी। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि इस प्रकार की वैकेंसीज वाली नोटिफिकेशन हमारे चैनल पर आप सभी को देखने को मिलती रहती है। तो आप अगर इस फॉर्म को अप्लाई करना चाहते हैं तो आप तुरंत जब से फॉर्म अप्लाई स्टार्ट होना है आप तुरंत जाकर करवाइए और मिलते हैं फिर अगले वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, नमस्कार दोस्तों।